हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। DSSSB बम्पर भर्ती निकली है और इसका विज्ञापन भी जारी हो गया है, डिटेल एडवर्टीजमेंट भी जारी कर दिया गया है। कितने पदों पर भर्ती होगी, P R T, T G T, P G T के पदों पर भर्ती है, बी एड, बी डी सी और डी एल एड करने वाले बहुत इंपॉर्टेंटली इस वीडियो को देखेंगे, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत सुनहरा अवसर है। आपने CTET एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भर्ती हो सकती है। डी एड स्पेशल वाले जो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने डी एड स्पेशल कोर्स किया हुआ है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को ध्यान देना। तो चलिए बिना किसी देरी के पूरे एडवर्टीजमेंट को पढ़ते हैं, क्या क्या किन किन पदों पर भर्ती है, पूरा डिटेल छोटे से इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी लेटेस्ट भर्ती के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये डिटेल विज्ञप्ति है, एडवर्टीजमेंट है, वैकेंसी नोटिस आप देख सकते हैं, चार तारीख की डेट है। और ये आपका जो अप्लाई करने की बात है, ओपनिंग डेट एप्लीकेशन की है पंद्रह मार्च से है और लास्ट डेट इसकी है चौदह अप्रैल। अब सबसे इम्पॉर्टेंटली बात है कि DSSSB ने अट्ठारह सौ नौ पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें टेक्निकल असिस्टेंट के हैं, technical assistant printing, public health और सिविल के भी हैं। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन पे चलते हैं और क्या-क्या कितने कितने पद हैं, ग्रेड पे क्या है, टोटल कैटेगरी वाइज वैकेंसीज अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर ई डब्ल्यू एस को भी मौका दिया गया है, यू आर में भी, O B C, S C, S T total, फिर P W D, ex service man, sport quota भी यहाँ पर आप लगा सकते हैं, विभिन्न पदों के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ढेर सारे पद आप देख ही रहे होंगे। और फिर इसके बाद स्पेशल एजुकेशन ट्रेंड टीचर, यहाँ पर अब अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ एजुकेशनल फील्ड की। तो ये है आपके इकतीसवें और बत्तीसवें कॉलम में ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी टीजीटी, लेकिन वो है डीफ एंड डम के लिए, यानी कि स्पेशल भर्ती है। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे नाइनटीन है और सबसे ज़्यादा जो स्पेशल एजुकेशन के पद हैं प्राइमरी टीचर्स के, आ, वो आपका वहीं आपका M C P, M C D देखती है, एम सी डी भर्ती जो होती है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन दिल्ली का जो है। और यहाँ पर टोटल जो पद हैं वो ग्यारह सौ छब्बीस पद हैं, है ना। तो ये स्पेशल एजुकेशन वालों के लिए यहाँ पर बहुत फ़ायदा होने वाला है। डिटेल नोटिफिकेशन आपको ये जो पीडीएफ है ये टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल हो जाएगा और वहाँ से आप सारी चीज़ें डिटेलिंग इसकी कर सकते हैं। और जो कुछ हमारे समक्ष है उस पर भी थोड़ी निगाह देख लेते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आ, सबसे पहले बात करना है हमको कि स्पेशल एजुकेशन का जो पोस्ट है उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है उस पर आइए पहले नज़र देख लेते हैं, क्योंकि एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन पर ही आप लोग का फोकस रहेगा कि है कौन सा इस एसेंशियल क्वालिफिकेशन जिसमें हम अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए की भर्ती है, ग्यारह सौ छब्बीस टोटल पद हैं, डब्ल्यू एस के लिए चौवन पद हैं, यू आर में चार सौ सत्तासी पद हैं, ओ बी सी के लिए आपके तीन सौ अट्ठाईस पद हैं, और वहीं बात करें एस सी के लिए एक सौ चौंसठ और एस टी के लिए तिरानवे पद हैं। और इसमें फिर आपका पी एच में विजुअली इम्पेयर्ड के लिए बाईस हैं और ओ एच के लिए ऑर्थो जो पैडिक होते हैं उनके लिए तेईस पद हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, इसके बाद दो आ, साल का डिप्लोमा होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन में, और इसके अलावा सी टेट आप क्वालिफाई होनी चाहिए, है ना। और आपका जो ग्रेड पे है तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ है, बयालीस सौ ग्रेड पे, पे के अंतर्गत आपका पे स्केल है, ग्रुप बी भर्ती के अंतर्गत रहेगा, आपका डिपार्टमेंट ग्रुप बी के अंतर्गत आता रहेगा। और बाकी ये सारी चीज़ें हैं, एग्ज़ाम कैसे होगा क्या नहीं होगा, सारी चीज़ें आप डिटेल देख सकते हैं। ये सारा पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल हो जाएगा। One tier two tier exam का रहेगा और इस अलग से स्किल टेस्ट रहेगा, लेकिन जो लोग टीचिंग फील्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए एक ही एग्ज़ाम होगा और इसके अनुसार आपकी मेरिट बनेगी, मेरिट में आपका चयन होगा तो आप इसके लिए एप्लीकेबल कैंडिडेट माने जाएंगे। तो ये कुछ डिटेल बातें रही हैं DSSSB vacancies के बारे में। बाकी और भी विभागों की वैकेंसीज आएंगी, लगातार हम लोग अपडेट देते रहेंगे और स्पेशल फोकस हमारा रहता है टीचिंग एग्जाम को लेकर। बाकी के लेटेस्ट अपडेट के लिए इंपॉर्टेंटली चैनल से जुड़े रहिए। Best of luck, thank you so much.